हे दोस्तों, दिस इज मुकेश। वेल, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलते हैं जहाँ पर हम लोग कहते हैं अच्छा हुआ कि तुम आ गए, अच्छा हुआ कि वो फेल हो गया, अच्छा हुआ कि मैंने खा लिया था, अच्छा हुआ कि मैंने याद कर लिया था। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए कौन सा Advanced Englishstructure का यूज किया जाता है, लेट मी टेल यू। यहाँ पर जो फ्रेज आया है अच्छा हुआ कि, इसको इंग्लिश में बोलते हैं it's good that, it's good that. उसके बाद अब स्ट्रक्चर जानते हैं। सबसे पहले राइट करेंगे इट्स गुड दैट, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर V2 और लास्ट में अदर वर्ड्स। आप चाहे तो इट्स गुड दैट के बाद कोई सा भी सेंटेंस आप बोल सकते हैं किसी भी टेंस में। तो यहाँ पर मैंने स्पेशली पास्ट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंसेस लिए हैं, ऐसे सेंटेंसेस ज़्यादा बोले जाते हैं। तो आइए देखते हैं इसको किस तरीके से ट्रांसलेट किया जाएगा। तो आज का पहला सेंटेंस है अच्छा हुआ कि तुम आ गए। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे it's good that you came, it's good that you came. अगर यहाँ तो you came here. Next sentence, अच्छा हुआ कि वो पास हो गया। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे it's good that he passed, it's good that he passed. Next sentence, अच्छा हुआ कि मैंने खाना खा लिया था। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे it's good that I had food, it's good that I had food. Next sentence, अच्छा हुआ कि तुमने याद कर लिया था, नहीं तो तुम मार खाते। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे it's good that you learn, otherwise you would be beaten. It's good that you learn, otherwise you would be beaten. Hey guys, इसी से रिलेटेड मैं आपको एक सेंटेंस देता हूँ, इसको ट्रांसलेट कीजिए और राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में। If you make any mistake then I will correct it. Guys, how did you find my video? If you really like this video, please like, comment and subscribe, and don't forget to share this video. Thanks for watching video friends. Bye bye.